लास्ट वीक मैंने कैसे $3800 का profit बनाया है आए दिखाता हूँ आपको इस वीक मैंने दो trades लगाई है पहली trade आपको यहाँ पे नजर आ रही है Pound JPY के ओपर 5 minute time frame है और जैसे कि आप देख रहे हो price बहुत लंबेर्स तक एक range में थी finally इसने इसको break किया है और मैं high time frame से identify कर चुगा था कि हम उपर की तरफ move करेंगे break of this high मेरा boy stop set था और unfortunately हम इस bullish pressure को maintain नहीं कर पाए और price हमारे against turn कर गी अब हम आ जाते हैं हमारी दूसरी trade के जानिब जो के again on pound JPY है 5 minute time frame आप देख रहे हो और यहां बड़े time frame से मैंने यह identify किया था कि हम नीचे की दरफ move करेंगे break of this low मेरा self stop set था 10 pips का मेरा stop loss था above this lower high price थोड़े से draw down के बाद हमारे direction में move कर गई अब अगर हम आज से कि मैंने इन दो trade से कितना profit यह loss बनाया है मैं personally दो accounts trade करता हूँ मेरा 5k euros वाला personal account और मेरा यह 100k dollars वाला my forest funds का account जैसे कि आप देख सकते हैं overall मैं इस account पे 2000 dollars in profit हूँ और यह जो दो trades मैंने आपको दिखाई हैं वो आपको यहां नजर आ रही है पहली 460 dollars loss में बांद रही और दूसरी 3200 dollars profit में बांद रही है इसको नहीं जानते हैं यह कैसी कंपनिया जो आपको अपने पैसे देती हैं trade करने के लिए अगर आप उनका यह target पूरा कर दें time limit नहीं है जितने time में मरसिक आप उनका यह target पूरा कर दें तो यह amount आप की हो जाती है और आप इनसे जितना भी profit बनाए 85% उस profit का आप रख सक अगर आपको वीडियो चले किये तो please consider to subscribe और like and comment करना मत बूलिएगा अगर आपका कोई स्वाल हो तो आप मुझे नीचे comment section में पूछ सकते हो या फिर आप मुझे instagram पर प्रोच कर सकते हो link मैं नीचे दे दूँगा मेरी आप से मुलागात होगी next वीडियो में अला हाफीज झाले होगी